रेलवे परिसर में बने केंद्रीय विद्यालय की शुरुआत हो गई है। पहले दिन लगभग सभी बच्चे विद्यालय पहुँचे। बच्चों के साथ शिक्षक और अभिभावक भी बेहद खुश नजर आए।
ईदगाह रेलवे कॉलोनी क्षेत्र में केंद्रीय विद्यालय नंबर फोर शुरू हो गया है। रेलवे परिसर में बने केंद्रीय विद्यालय का पहला दिन था। पहले दिन लगभग सभी बच्चों की उपस्थिति रही। बच्चे भी पहले दिन विद्यालय पहुंचकर बेहद उत्साहित नजर आ रहे थे। शिक्षक भी पूरे उत्साह के साथ नौनिहालों को पढ़ाने में लगे थे। पहले दिन केंद्रीय विद्यालय संगठन के डिप्टी कमिश्नर सीएस आजाद भी पहुँचे। सीएस आजाद ने विद्यालय की उपयोगिता के बारे में बताया। उनका कहना था, केंद्रीय विद्यालय संगठन के सभी विद्यालयों में एक समान पढ़ाई होती है।
नहीं, हमारे केंद्रीय विद्यालय के ऑल ओवर इंडिया लगभग साढ़े बारह सौ स्कूल हैं और सभी सेंट्रलाइज जो एक तरह से कॉमन जो करिकुलम है सभी जगह फॉलो किया जाता है। उसी के तहत ये केंद्रीय विद्यालय ईदगाह रेलवे कॉलोनी ईदगाह जो है अभी आज इसका शुभारंभ हुआ है और हमारी पूरी कोशिश होगी कि बच्चों को के वी एस के जो नियम हैं उसके अनुसार जो है एक अच्छी शिक्षा बच्चों को दी जाए।
केंद्रीय विद्यालय नंबर फोर के शिक्षक और प्रधानाचार्य का कहना था कि केवी फोर के अंदर कई नई व्यवस्थाएँ की गई हैं। हालाँकि सब कुछ केंद्रीय विद्यालय संगठन के नियमानुसार किया जा रहा है।
देखिए, बच्चों के अंदर उत्साह एक नए विद्यालय और नए परिवेश में बिल्कुल ही अलग होता है। वो इनको एक नया माहौल मिला और ये विद्यालय नवाचारी विद्यालय के रूप में है, इनोवेटिव है। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं कुछ नई हैं, जैसे यहाँ एक नया स्कोप है सेंट पार्क का, बच्चों के सेंसरी मोटर डेवलपमेंट के लिए। बच्चे नई पुस्तक नई किताब देखते हैं तो उनके अंदर वो उत्साह रहता है और नए तरीका जो एन की बुक है वो अपने आप में बड़ा ही रोचक है। तो इसलिए बच्चों का आनंद देखने लायक है और बच्चों से आप मिलेंगे भी तो आपको पता चलेगा कि वो इस विद्यालय में आके कितने प्रसन्नचित्त हैं।
नवीन स्कूल प्रारंभ हुआ है और बच्चे, अभिभावकों और हम सभी लोगों को बहुत ही उत्साह है और आज का दिन बहुत उत्साहवर्धक भी रहा क्योंकि आज प्रथम दिन था और हमने कुल मिला के 200 एडमिशन्स लेने हैं और आज यहाँ पे कई सौ की संख्या में पेरेंट्स उपस्थित थे और लगभग कक्षा में भी शत प्रतिशत उपस्थिति बच्चों की दर्ज की गई है। तो ये एक बहुत ही प्रशंसनीय बात है। इससे पता लगता है कि वास्तव में अभिभावक और छात्र छात्राएँ केंद्रीय विद्यालय को लेकर काफ़ी गंभीर हैं और उत्साह के साथ विद्यालय अटेंड करना चाहते हैं।
लंबे समय से केंद्रीय विद्यालय रेलवे परिसर में खोलने की मांग की जा रही थी। बड़ी संख्या में आवेदन करने वाले केंद्रीय विद्यालय नंबर फोर में पहुँचे थे, लेकिन 200 बच्चों का चयन किया गया। वर्तमान में जो सत्र चल रहा है वो 2019 का चल रहा है। इसके बाद 2020 का सत्र शुरू होगा।
ईदगाह रेलवे परिसर में केंद्रीय विद्यालय नंबर फोर की शुरुआत हो गई है। पहले दिन बच्चों में जबरदस्त उत्साह दिखाई दिया, शिक्षकों में उत्साह था, वहीं अभिभावक भी बेहद उत्साहित थे। केंद्रीय विद्यालय फोर केंद्रीय विद्यालय संगठन के नियमानुसार ही चलाया जाएगा। बच्चों को हर तरह की सुविधा विद्यालय के अंदर उपलब्ध कराई जाएगी, जिससे बच्चों का सर्वांगीण विकास हो सके। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, sea news agra.